Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है फिर से एक नई वीडियो के साथ। आज के हैं अपडेट के साथ। आज के हैं आज जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग, एक छोटी सी आपको अपडेट देने वाला हूँ, ज्यादा आपका टाइम नहीं लूंगा। एक छोटी सी अपडेट UP CHO के डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन के बारे में जो अपडेट है वो आप सभी को प्रोवाइड करवाना बहुत ही जरूरी था, क्योंकि काफी कैंडिडेट मेरे पास कमेंट कर रहे थे, डेली कमेंट आ रहे हैं, डेली कॉल्स आ रहे हैं कि सर जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन है वो कब तक करवाए जाएंगे या फिर डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन क्यों नहीं करवाए जा रहे। ठीक है, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये था कि सर डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन क्यों नहीं करवाए जा रहे। तो वो चीज आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन है वो क्यों नहीं करवाए जा रहे, क्योंकि आप सभी को पता है एक न्यूज जारी की गई थी अमर उजाला के अंदर, जिसके अंदर जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन की जो प्रोसेस बताई गई थी वो बताई गई थी सोलह फरवरी से। ठीक है, सोलह फरवरी से बताई गई थी, लेकिन वो न्यूज बिल्कुल फेक थी। ये जो यूपीएनएचएम के अधिकारी हैं उनके द्वारा मैंने कॉल की थी और उनके बाद आपको मैंने बता दिया था कि ये न्यूज है ये फेक चल रही है, क्योंकि उसका रीजन ये था कि सोलह तारीख को जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन आपको पता है सीएचओ के केजीएमयू के अंदर होते हैं और केजीएमयू के लिए खुद के जो नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती निकली थी, ठीक है, उसका खुद का क्या था, सोलह फरवरी को डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन स्टार्ट थे, दो या तीन दिन उसके डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन चले थे, तो इस वजह से वो बिल्कुल फेक न्यूज थी, डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हो पाए थे सीएचओ की वैकेंसीज के। तो अब जो काफी कैंडिडेट ये कमेंट कर रहे हैं कि सर सीएचओ की वैकेंसीज के लिए डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन कब तक होंगे, तो आप सभी को मैं बता दूं अभी तक कोई भी यूपीएनएचएम की तरफ से ऑफिशियल यहाँ पर जो अपलोड चीजें हैं वो अपलोड नहीं की गई है, कोई भी न्यूज यहाँ पर नहीं दी गई है यूपीएनएचएम की तरफ से। तो अभी कोई भी ये कंफर्म नहीं है कि आपके जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन है वो कब तक होंगे। ठीक है, तो आप सभी तक यही सूचना पहुंचानी थी कि बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अभी तक यहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, क्योंकि काफी जो फेक चीजें हैं वो भी फैल रही हैं कि एक दो दिन में होंगे या नहीं होंगे। तो मैं आपको बता दूं अभी और टाइम लगेगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए यूपीएनएचएम की तरफ से, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, जैसे ही यूपीएनएचएम की तरफ से अगर कोई अपडेट आती है तो आप सभी को मैं जरूर पहुंचाऊंगा। ठीक है, तो इस वजह से आपके जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन है अभी रुके हुए हैं, क्योंकि केजीएमयू के अंदर आपके डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन होने थे और वहां पर खुद केजीएमयू की जो नर्सिंग ऑफिसर की जो वैकेंसी है उसकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट चल रही है। डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन हाल ही में हुए हैं, आपको पता है सोलह फरवरी को चले थे, सत्रह फरवरी दो या तीन दिन उसके डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन चले थे। तो अभी आपके सीएचओ के जो डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन है वो नहीं होंगे। तो अगर कोई न्यूज आती है सीएचओ की डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन से रिलेटेड तो मैं आप सभी को जरूर पहुंचाऊंगा। तो अगर आपने ये वीडियो अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर रेगुलरली शेयर कर दी जिससे उनको पता चल सके कि अभी डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं।